हेलो दोस्तों, पूरी दुनिया में दिन प्रतिदिन नई नई बीमारी के कारण microbiologist का स्कोप काफी तेजी से बढ़ रहा है। अभी पिछले कुछ सालों में खास तौर पर कोरोना महामारी के बाद microbiologist की डिमांड काफी तेजी से बढ़ गई है। इसकी वजह से बड़ी संख्या में साइंस स्टूडेंट का मन इस फील्ड में जाने का कर रहा है। इसके लिए बहुत सारे स्टूडेंट microbiology का कोर्स करना चाहते हैं। अगर दोस्तों आपको बैक्टीरिया एंड वायरसेस के बारे में डिटेल में जानना पसंद है और उसके बारे में नॉलेज लेना पसंद है तो दोस्तों आप microbiology में करियर बना सकते हो। microbiologist का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आपको बड़ी आसानी से गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कंपनीज में जॉब हासिल हो जाएगी। तो दोस्तों आज के इस Special video के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूँ कि microbiology क्या होता है, microbiologist का काम क्या होता है, microbiology के अंदर हमें क्या-क्या सीखने के लिए मिलता है, microbiologist बनने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, microbiologist बनने के लिए कौन-कौन से courses अवेलेबल है, उन courses की कितने रुपीस की फीस आएगी, कितना समय लगेगा। और दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि एक microbiologist बन जाने के बाद आपको कौन-कौन सी कंपनीज में कौन-कौन सी पोस्ट पर जॉब हासिल होगी और आपको पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। और दोस्तों एंड में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि एक microbiologist बन जाने के बाद आप कौन-कौन से बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और microbiologist के बारे में फुल डिटेल में जान लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि microbiology क्या होता है और एक microbiologist का काम क्या होता है। दोस्तों बायोलॉजी के बारे में आप सभी लोग जरूर जानते होंगे। ये एक विज्ञान की शाखा है जिसमें जीव जंतु और पेड़ पौधों के बारे में सिखाया जाता है। इसी प्रकार से होता है microbiology. ये भी एक विज्ञान की शाखा है जिसके अंदर आपको प्रोटोजोआ, एल्गी, बैक्टीरिया, वायरसेस और सूक्ष्म जीवाणु यानी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में फुल डिटेल में सिखाया जाता है। और एक microbiologist का काम ये होता है कि ये जो भी बैक्टीरिया या फिर जो भी वायरसेस है इनके ऊपर रिसर्च करना, इनका एंटीवायरस बनाना और दोस्तों इनके बारे में और डिटेल में जानना एक microbiologist का काम होता है, ताकि एक microbiologist के जरिए हमें पता चल सके कि इस बैक्टीरिया से मनुष्य को कौन-कौन सी बीमारी होगी, जानवरों पर इसका क्या असर होगा, पेड़ पौधों पर इसका क्या असर होगा एंड ऑल। ये सब काम एक microbiologist का होता है। अगर दोस्तों आपको एकदम सिंपल भाषा में एग्जांपल देके समझाऊं तो दोस्तों अभी रिसेंटली कोरोना वायरस आया, तो दोस्तों जब भी ये वायरस आया तो उस समय हमारे पास कोई भी एंटीवायरस नहीं था। पूरी दुनिया के microbiologist मिलके कोरोना वायरस पर एक एंटीवायरस खोज रहे थे। तो दोस्तों यही काम एक microbiologist का होता है। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि microbiology के अंदर हमें क्या-क्या सिखाया जाएगा। अगर दोस्तों मैं आपको डिटेल में सब सब्जेक्ट बताऊं तो दोस्तों microbiology में आपको टोटल ये सारे सब्जेक्ट सिखाए जाते हैं जिनकी लिस्ट आपको यहाँ पर स्क्रीन में दिखाई दे रही होगी। तो दोस्तों ये सारे सब्जेक्ट्स आपको microbiology के अंदर सिखाए जाते हैं।
अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि एक microbiologist बनने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कौन कौन सा स्टूडेंट microbiology का कोर्स कर सकता है। दोस्तों microbiology का कोर्स करने के लिए आपको अपने बारहवीं साइंस की स्ट्रीम से पास आउट करनी है। आपको अपने साइंस की स्ट्रीम से PCB या फिर पीसीएमबी सब्जेक्ट लेके ही अपनी बारहवीं पास करनी है। ओनली PCB और पीसीएमबी स्टूडेंट ही microbiology का कोर्स कर सकता है। और दोस्तों यही नहीं, आपको अपनी बारहवीं मिनिमम 50% मार्क्स से पास आउट करनी है। और दोस्तों जो भी अदर कास्ट से आते हैं उन सभी स्टूडेंट को 5% की छूट दी जाती है। और दोस्तों microbiology का कोर्स करने के लिए आपको कोई भी एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। आपके ट्वेल्थ के मार्क्स के ऊपर microbiology के लिए आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया microbiologist बनने के लिए। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं मार्केट में microbiologist बनने के लिए कौन कौन से courses अवेलेबल है, उन courses की कितने रुपीस की फीस है एंड उन courses को करने के लिए कितना समय लगेगा। दोस्तों microbiology के फील्ड में कई तरह के courses ऑफर किए जाते हैं, जिसके अंदर diploma, degree, PhD, master degree और पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा के courses भी अवेलेबल है, जैसे कि diploma in microbiology, BSc in microbiology, BSc in industrial microbiology, BSc in medical microbiology, BSc in applied biotechnology, PG diploma in microbiology, MSc in microbiology, PhD in microbiology etcetera के सारे courses अवेलेबल है। इसमें से आप अपने चॉइस के हिसाब से कोई भी एक कोर्स कंप्लीट करके एक microbiologist बन सकते हो। अगर आप अपने ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा का कोर्स करना चाहते हो तो आप ट्वेल्थ के बाद डायरेक्टली डिप्लोमा का कोर्स कर सकते हो, या फिर आप अपने ट्वेल्थ के बाद डिग्री कोर्स यानी बीएससी का कोर्स कंप्लीट कर सकते हो और एक microbiologist बन सकते हो। अगर दोस्तों आपने अपना ग्रेजुएशन साइंस की स्ट्रीम से कंप्लीट किया है और आपको लगता है कि आपको microbiology में इंटरेस्ट है तो दोस्तों आप पीजी डिप्लोमा इन microbiology का कोर्स करके microbiologist बन सकते हो। अगर दोस्तों आपको और ज्यादा पढ़कर और ज्यादा पैसे कमाने हैं तो दोस्तों आप मास्टर डिग्री के बाद पीएचडी की डिग्री भी हासिल कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग इन courses की ड्यूरेशन की बात करें तो डिप्लोमा के courses two to three years के होते हैं और जो भी डिग्री courses है वो थ्री टू फोर इयर्स के होते हैं। अगर दोस्तों हम लोग इन courses की फीस की बात करें तो डिप्लोमा का कोर्स करने के लिए आपको पर ईयर चालीस हजार रुपए से लेके पचास हजार रुपीज तक की फीस देनी पड़ सकती है। वहीं अगर आपको डिग्री कोर्स करना है तो दोस्तों आपको पर ईयर पचास हजार रुपए से लेके अस्सी हजार रुपीज तक की फीस कॉलेज को देनी पड़ सकती है। ये fees college to college vary करती है। कई कई कॉलेजेस में ओनली एटी थाउजेंड रुपीज में भी आपको फुल microbiology का कोर्स सिखाया जाएगा। डिपेंड करता है कि आप कौन से कॉलेज से अपनी स्टडीज कंप्लीट कर रहे हो।
अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि एक microbiologist बन जाने के बाद हमें कौन कौन सी कंपनीज में जॉब मिलेगी, कौन कौन से पोस्ट पर जॉब मिलेगी, वहां पर हमें पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी एंड ऑल। दोस्तों पूरी दुनिया में दिन प्रतिदिन बढ़ती नई नई बीमारी के कारण microbiology एक अच्छा करियर ऑप्शन बन चुका है और microbiologist के तौर पर आप laboratories, clinics, hospitals, pharmaceutical companies, dairy products, teaching, research assistant, genetic engineer, agriculture product making companies etcetera sectors में बहुत ही अच्छा करियर बना सकते हो। microbiologist को गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स के अंदर जॉब ऑफर हो जाती है। अगर दोस्तों हम लोग एक microbiologist की एज अ फ्रेशर सैलरी की बात करें तो दोस्तों एक microbiologist को एज अ फ्रेशर बीस हजार रुपीज की सैलरी दी जाती है। जैसे ही उसके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आ जाता है उसको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज से लेके फोर्टी थाउजेंड रुपीज की सैलरी पर मंथ दी जाती है। जैसे उसके पास फाइव इयर्स के ऊपर का एक्सपीरियंस आता है तो दोस्तों एक microbiologist को पर मंथ पचास हजार रुपए से लेके अस्सी हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। और दोस्तों मैंने biotechnology के ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बनाया है, वो भी दोस्तों अगर आपको देखना है तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि एक microbiologist बन जाने के बाद हम कौन कौन से बिजनेसेस स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों एक microbiologist बन जाने के बाद आपके सामने बहुत सारे बिजनेसेस निकल के आ जाते हैं। आप अपनी खुद की biotechnology की कंपनी ओपन कर सकते हो, अपनी खुद की फूड इंडस्ट्री स्टार्ट कर सकते हो, अपना खुद का वाइन प्रोडक्शन स्टार्ट कर सकते हो, मशरूम कल्टीवेशन शुरू कर सकते हो, आप एग्रीकल्चर से रिलेटेड कंसल्टेंट कर सकते हो, आप बायोगैस जनरेशन में मदद कर सकते हो। एक microbiologist बन जाने के बाद आप अपनी खुद की रिसर्च लैब ओपन कर सकते हो, जिसमें नए नए रिसर्च करके अच्छी खासी कमाई गवर्नमेंट के जरिए कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।